तो देखिए मछली यहाँ पे फ्राई हो रही है और ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरह ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो धीरे धीरे ये फ्राई हो रही है। Hello friends, welcome back my channel Rachana vlogs. और आज यहाँ पे बनने वाली है चिलवा मछली। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये आधा किलो के करीब लिया हुआ है और इसे अच्छे से हम धुल लेते हैं, अच्छे से वॉश कर लेते हैं। दस मिनट तक इस मछली को धुलते हैं और धुलने के बाद उसको अच्छे से इसका जो कांटा होता है वो निकाल लेते हैं। तो देखिए इसे दस मिनट तक पहले हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो इसे अच्छे से वॉश कर लेते हैं, उसके बाद इसमें इसे कांटा निकाल लेते हैं और फिर उसके बाद से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये भी धुला रहा है। अब ये देखिए लाइट नहीं है, इस वजह से यहाँ पे कैंडल जला हुआ है और कांटा मछली का निकल रहा है। ये देखिए यहाँ पे हम कुछ मसाले लिए हैं, इस khada garam masala और sarso है और लहसुन है। इसे हम पीस के इसका पेस्ट तैयार कर लिए। अब यहाँ पे कढ़ाई गरम है, इसमें हम एक कटोरी के करीब oil डाल लेते हैं। तो यहाँ एक कटोरी के करीब oil डाला मैंने। अब इसमें हम मछली जो है उस मछली को oil पहले हम गरम हो जाने देते हैं और इसमें ये जो मसाला है इस मसाले में एक चम्मच हम हल्दी डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे और एक चम्मच के करीब mirch powder और ये सारा इंग्रेडिएंट हम मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच mirch powder और एक चम्मच नमक मिक्स करके इसे हम मछली में डाल लेते हैं और मछली में डाल के अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेते हैं। पूरे मछली में हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। तो ये देखिए इसमें ग्रेवी आपका एक्स्ट्रा भी है, जो मसाला है वो एक्स्ट्रा भी है। अब देखिए oil गर्म हो गया है, इसमें हम मछली तो इसमें मछली हम डाल दिए हैं और मछली यहाँ पे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मछली फ्राई हो रही है, इसे हम चलाते रहेंगे बीच-बीच में ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए, सुनहरा ये जले ना, तो इसे हम चलाते रहेंगे। थोड़ी सी मछली डाल के हम देखें कि oil अच्छे से गर्म है कि नहीं है, इसलिए हम पहले थोड़ी सी मछली डालते हैं, उसके बाद सारी मछली डाल के इसमें और उसे अच्छे से फ्राई कर देते हैं।
तो देखिए, ये मछली यहाँ पे हो चुकी है, इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये भी हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसमें हम सारा, सारी मछली डाल देते हैं और इसे फ्राई करते हैं। तो देखिए, सारी मछली मैंने इसमें डाल दिया और अब इसे फ्राई करते हैं। सुनहरा इसे फ्राई करेंगे, ये अच्छे से फ्राई हो जाए। इसमें मैंने जितना मसाला डाला हुआ था, आपको जो मसाला मैंने अभी दिखाया, ये सारे मसाले इसमें मिला लेते हैं और इसे फ्राई करने के लिए जब डालते हैं और एक्स्ट्रा जब मसाले बचते हैं उसमें, जो हम फ्राई करने के लिए डाल दिए और उसमें एक्स्ट्रा मसाले बचेंगे तो उन मसालों को हम भूज लेते हैं। यहाँ पे देखिए मसाले उस, इस मछली में भूज लिए हैं मैंने अच्छे से। और ये देखिए वो फ्राई मछली मैंने बना ली और यहाँ पे मसाले डाल के ये ग्रेवी वाली मछली मैंने तैयार की है। एक तरह से आप सूखी मछली कहेंगे। तो ये इसमें थोड़ा सा ग्रेवी डाल दिया है और थोड़ा सा फ्राई मछली मैंने निकाल दिया था। तो ये देखिए ग्रेवी वाला भी यहाँ पे तैयार हो गया है और फ्राई भी मछली तैयार हो गया है। ये देखिए ये हो गई फ्राई मछली और ये है ग्रेवी वाली मछली। तो आज का मेरा वीडियो ये कैसा लगा, छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है, कमेंट करके बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। फिर मैं।